T20 world cup 2024 से पहले सभी टीमें तैयारियों के लिए वार्म अप मैच खेल रही हैं। वेस्टइंडीज की टीम ने वार्म अप मैच में ऑस्ट्रेलिया को 35 रनों से हरा दिया है। इस मैच में वेस्टइंडीज के बल्लेबाजों ने बेहतरीन बैटिंग का नमूना पेश किया। टीम ने पहले बैटिंग करते हुए दो सौ सत्तावन रन बनाए, जिसके जवाब में ऑस्ट्रेलियाई टीम 222 रन ही बना सकी। T20 world cup से पहले ऑस्ट्रेलिया के लिए ये हार चौंकाने वाली है। वहीं कनाडा और नीदरलैंड्स के बीच वार्म अप मैच रद्द हो गया और इस मैच में एक भी गेंद नहीं फेंकी जा सकी। वेस्टइंडीज की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए चार विकेट के नुकसान पर दो सौ सत्तावन रन बनाए। टीम के लिए निकोलस पूरन और रोवमैन पॉवेल ने शानदार पारियां खेली। इन बल्लेबाजों की वजह से ही वेस्टइंडीज की टीम बड़ा स्कोर बनाने में सफल रही। पूरन ने 25 गेंदों में 75 रन बनाए, जिसमें पांच चौके और आठ छक्के लगाए। रोवमैन पॉवेल ने बावन रनों का योगदान दिया। ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुए। टीम के लिए एडम जाम्पा ने सबसे ज्यादा दो विकेट अपने नाम किए। वेस्टइंडीज की टीम ने T20 World cup 2012 और 2016 का खिताब जीता था। तब टीम के कप्तान डैरेन सैमी थे। वहीं ऑस्ट्रेलियाई टीम ने T20 World cup 2021 का खिताब जीता हुआ है। तब ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को हराया था।